Hello everyone, I am Aditya Yadav and watching the social Indian. और ये कबीर सिंह जी का दोहा आपने ज़रूर सुना होगा कि करत करत अभ्यास के जड़मती होत सुजान, रसरी आवत जाते सिल पर पड़त निशान, जिसका मतलब है कि कुएँ से पानी खींचने के लिए बर्तन से बंधी हुई रस्सी कुएँ के किनारे पर रखे हुए पत्थर से बार बार रगड़ खाने पर पत्थर पर भी निशान बना देती है। ठीक उसी प्रकार बार बार अभ्यास करने से मंद बुद्धि व्यक्ति भी कई नई बातें सीखकर उनका जानकार हो जाता है। इसका मतलब यही निकल कर आता है कि practice, practice and practice. Practice यही आपकी की है सक्सेस के लिए कि आप जितनी बार जितनी चीज़ों को रिपीट करेंगे उतना ही अच्छा आपके लिए रिजल्ट आएगा। तो जैसे कि हम सबसे पहले बात करते हैं कि स्टडी की हम बात करते हैं कि हम आपको कहते हैं कि पढ़िए, फिर हम आपसे कहते हैं कि आप रिवाइज करिए, फिर हम आपसे कहते हैं कि आप उसकी नॉलेज को टेस्ट करिए। तो ये तीन जो ट्रिपल लेयर प्रोटेक्शन है आपके लिए, ट्रिपल लेयर प्रोसीजर आप कह लीजिए, वो आपके लिए जब यहाँ पर आता है तो आपके जो दिमाग पर ये साइंटिफिक इफेक्ट डालता है कि आप तीन बार उन चीज़ों को पढ़ते हैं और तीसरी बार में वो चीज़ें आपके लिए दिमाग की मेमोरी में सेव हो जाती हैं। तो हम चाहते हैं कि वो आपकी मेमोरी में एनक्रिप्टेड डाटा बनकर ना रह जाए और सेव्ड मेमोरी में आपके लिए स्टोरेज का काम करे। तो आपकी आप परफॉर्मेंस को कैसे एनहेंस कर सकते हैं उसके लिए ये वीडियो है। We will be completely focusing on the mock test, क्योंकि mock test बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। मॉक इंपॉर्टेंट क्यों है, इसके लिए तीन या चार रीज़न हम आपको यहाँ पर बता सकते हैं। सबसे पहला रीज़न तो है ये कि Mocks में आपको मिलते हैं प्रैक्टिस क्वेश्चन, कि कैस, किस टाइप के क्वेश्चन आपके लिए आएंगे। आपने previous year question paper solve किए होंगे तो आपको पता लग गया होगा कि कैसे क्वेश्चन आते हैं, लेकिन प्रैक्टिस करने के लिए आपके पास कुछ होना चाहिए, तो वो आपको Mocks प्रोवाइड करते हैं। दूसरी बात जो है वो आपका जो एक प्रेशर एनवायरनमेंट है वो खोलते हैं और आपको जो है वो कूल माइंडेड रखकर कैसे क्वेश्चंस को सॉल्व करना है वो सिखाते हैं। तीसरी जो इंपॉर्टेंट बात आ जाती है कि मॉक से आपका रिवीजन भी होता है कि आपने जो पढ़ा है वो आप अपने नॉलेज को साथ साथ टेस्ट करते रहते हैं और एनालाइज करते रहते हैं कि मेरा कौन सा सेक्शन वीक हो रहा है और कौन सा सेक्शन स्ट्रांग हो रहा है। तो Mocks इसलिए भी काम आते हैं। और चौथी जो इंपॉर्टेंट बात है वो ये कि वो आपको एग्जाम टाइप एनवायरनमेंट दे देते हैं घर पर बैठे हुए ही, कि आप जब उसे सॉल्व करते हैं तो आपको लगता है कि आप एग्जाम के ही क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं। तो इसीलिए Mocks बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आपने सुना भी होगा एक कंपनी की टैगलाइन है कि डर के आगे जीत है, तो वो डर के आगे जीत तभी है जब बीच में Mocks हों। लेकिन अगर बीच में Mocks की जगह सिर्फ और सिर्फ कोल्ड ड्रिंक रह जाएंगी तो शायद वो डर के आगे जीत नहीं, लेकिन हमारे मीत बदल जाएंगे। इसीलिए हम आपको कहते हैं कि Mocks को बहुत अच्छे से ध्यान दीजिए। अगर आपके पास mock test नहीं है, आपको लगता है कि जो वेबसाइट्स हैं या फिर कोई भी आप जहां से Mocks खरीदना चाहते हैं वो बहुत ज़्यादा महंगे दे रहे हैं, तो मैं आपको नीचे लिंक छोड़ दूंगा ग्रुप का और अपना भी लिंक छोड़ दूंगा कि आप मुझे डायरेक्टली मैसेज कर कर Mocks के लिए पूछ सकते हैं।
हमने भी इस साल Mocks रिलीज किए हैं, थाउजेंड क्वेश्चन हमने कंबाइंड रिलीज किए हैं। हम चाहते तो उन थाउजेंड क्वेश्चंस को अलग-अलग दस Mocks में भी ला सकते थे, लेकिन हमने सिर्फ और सिर्फ उसे प्रैक्टिस के तौर पर लाने के लिए कंबाइंड रखा है ताकि आप उसे प्रेशर में ना लें। अगर कोई भी हम mock test solve करते हैं तो हमारे दिमाग में प्रेशर होता है कि हमारा कितना स्कोर बनेगा, हमारा कितना स्कोर बनेगा। लेकिन हमने थाउजेंड क्वेश्चन उसी हिसाब से रखे हैं कि आप दिन में सौ क्वेश्चन सॉल्व करिए, अगले दिन फिर सौ क्वेश्चन सॉल्व करिए कि दस दिन का आपके लिए प्रैक्टिस material हो जाए। लेकिन उन्हें कंबाइंड रखने का जो एक सबसे बड़ा रीज़न था वो ये था कि आपके ऊपर एक प्रेशर ना बने कि मेरे इतने मार्क्स आ रहे हैं, इतने ये हो रहा है, इतना वो हो रहा है, ताकि आप एक एनवायरनमेंट में उनको क्वेश्चन को टैकल करना भी सीख जाएं और साथ ही साथ उससे आपका मेंटल स्टेमिना जो है वो मेंटल एबिलिटी है वो भी ना हिले। इसीलिए ऐसा रखा गया है। बहुत ही रीजनेबल प्राइस है। अगर आप कोई भी, मैं आपसे पहले कहूँगा कि आप वेबसाइट चेक करिएगा, उसके बाद आप इंस्टीट्यूट चेक करिएगा जो आपको mock test प्रोवाइड कर रहे हैं वो किस प्राइस पे प्रोवाइड कर रहे हैं, फिर हमसे कुछ कंटेंट आप पूछिएगा तो हमें भी अच्छा लगेगा, आपको भी अच्छा लगेगा कि आप मेहनत करके आए हैं। मेहनत इज़ the key. अगर आप मेहनत करते हुए दिखाई देंगे तो हमें भी और हौसला होता है काम करने का। अगर आप ही मेहनत नहीं करेंगे तो शायद ये हमारी जो मेहनत है, हमारा जो प्रोसीजर चल रहा है वो सारा वेस्ट हो जाएगा अगर आप मेहनत नहीं करेंगे तो। तो सबसे इंपॉर्टेंट बात है, सबसे पहले मेहनत करनी है, मेहनत करके पढ़ना है, पढ़ के रिवाइज करना है, रिवाइज के बाद मॉक से टेस्ट करना है कि क्या-क्या होना है, क्या-क्या होगा। अब लोग पूछते हैं कि Mocks को अभी करना चाहिए या फिर आखिरी के दस दिनों में करना चाहिए, तो मैं कहूँगा कि जितने ज़्यादा Mocks आप करेंगे उससे ज़्यादा आपका फ़ायदा होगा। क्योंकि अगर आप मान लीजिए दिन के सौ क्वेश्चन भी आप सॉल्व करते हैं, सौ क्वेश्चन सॉल्व करना कोई छोटी बात नहीं होती, बड़ी बात होती है। आप दिन के सौ क्वेश्चन भी सॉल्व करते हैं तो आज से आपके एग्जाम के बीच में लगभग चालीस या पचास दिन है, वो श्योर है, उससे कम तो हो ही नहीं सकता। अगर आप चालीस या पचास दिन रोज़ सौ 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 क्वेश्चन सॉल्व करते हैं तो आप एग्जाम से पहले चार या पाँच हज़ार क्वेश्चन अपार्ट सॉल्व कर चुके होंगे, आपकी स्टडीज से अपार्ट जो होगा वो चार या पाँच हज़ार क्वेश्चन आपको एज देंगे बाकी उन एस्पिरेंट से जिन्होंने शायद वो Mocks प्रिपेयर नहीं किए हैं। और सिर्फ और सिर्फ ट्वेंटी या थर्टी परसेंट लोग ऐसे होते हैं जो Mocks को सीरियसली प्रिपेयर करते हैं, सीरियसली उससे तैयारी करते हैं। तो आप क्यों ना उन ट्वेंटी टू थर्टी परसेंट में आकर अपने मेरिट में आने के चांस बढ़ाएं, क्योंकि जो एग्जाम देते हैं लोग उसके दस परसेंट लोग फैकल्टी में आते हैं, ट्वेंटी से थर्टी परसेंट मॉक ट्राई कर रहे हैं। तो जब आप मॉक से गुजरते हो तो आप शायद उन ट्वेंटी थर्टी परसेंट में तो पहले ही आ गए, तो अब आपका कंपटीशन सिर्फ दस या पंद्रह परसेंट लोगों से ही रह गया है, उससे आगे वाले लोगों से नहीं रह गया है, इसीलिए आप उनसे आगे हैं। तो एक आपके अंदर कॉन्फिडेंस भी आता है और साथ ही साथ आपके लिए इंपॉर्टेंट चीज़ ये भी हो जाती है कि वो आप टैकल करना सीख जाते हैं। वो एक मेंटल आपका जो प्रेशर हैंडल करने का, जो कूल रहने का, जो आप कहते हैं कैप्टन कूल कहते हैं एम एस धोनी को, इसीलिए कहते हैं क्योंकि वो सिचुएशंस को अच्छा टैकल करते हैं और सिचुएशन को अच्छा टैकल करने के आप में भी ट्रिक आ जाती है। तो जब वो चीज़ आपको आ जाएगी तो उससे आपका बहुत ज़्यादा फ़ायदा होता है। अब यहाँ पर बात हम करते हैं कि Mocks मीन्स प्रैक्टिस, और प्रैक्टिस हमने आपको बता दिया है कि कितनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है।
Mocks आप कोशिश कर लीजिए, कहीं से भी लीजिए, कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, लेकिन आप थोड़ा सा रिसर्च करके आइए, फिर हमसे कंटेंट पूछिए, फिर हम आपको बताएंगे। सभी सब्जेक्ट्स इंक्लूड किए हुए हैं other than current affairs. Current affairs include ना करने का भी रीज़न ये है कि करंट अफेयर्स अभी से इंक्लूड करना शायद हम्म, समझदारी नहीं होगी, क्योंकि अभी भी एग्जाम में डेढ़ महीना बचा हुआ है और एक महीना तो मैं मानता हूँ कि एक महीने बाद तक की करंट अफेयर्स तो आएगी, तो उसकी प्रैक्टिस थोड़ी करिए, लेकिन अभी थोड़ी कम करिए। अभी आप मार्च तक की तैयारी कर लीजिए, बहुत बढ़िया होगा, लेकिन ज़्यादा एक्सपेक्ट मत करिए उससे। तो Mocks करने ज़रूर हैं, पक्का करने हैं इस बार, और इस बार एग्ज़ाम को क्लियर करना है और जल्दी मिलना है फैकल्टी में। तो इस वीडियो को यहीं पर ख़त्म करते हैं। उम्मीद करता हूँ जो बात मैं कन्वे करना चाहता था वो आप तक पहुँच गई होगी। तो आप मुझे कमेंट कर कर बताइए कि आप रोज़ दिन में कितने क्वेश्चन प्रैक्टिस कर रहे हैं, और मिलते हैं जल्दी नई वीडियो में। भारत माता की जय, जय हिंद।